नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों के लिए थ्री इंपॉर्टेंट welfare अपडेट और सेवन वैकेंसीज को हम डिस्कस करेंगे। लेटेस्ट VACANCY हैं और इसमें थ्री इंपॉर्टेंट welfare अपडेट में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ये इंपॉर्टेंट है सभी पूर्व सैनिक डिपेंडेंट्स के लिए। तो चलिए देख लेते हैं। अभी सबसे पहला जो welfare अपडेट है, welfare अपडेट से ही हम लोग शुरू करेंगे। पहला welfare अपडेट है visit programme of Sparsh team for updating life certificate and other pension related issues. तो ये विजिट कहाँ हो रहा है मैं अभी बताऊंगा। तो स्पर्श टीम विजिट करेगी एनसीआर लोकेशंस में। तो एनसीआर लोकेशन में कौन-कौन से, अ, सोल्जर बोर्ड है वहाँ पे आप देख लें इसको। सबसे पहले जिला सैनिक बोर्ड गाजियाबाद, यहाँ 6 नवंबर 2024 को 10 A M to 4 P M वहाँ रहेंगी स्पर्श की टीम। जो भी पूर्व सैनिक इस जुरिडिक्शन एरिया में आते हैं या डिपेंडेंट्स आते हैं, उनको कोई स्पर्श रिलेटेड कोई भी इशू है वहाँ जाएं और आपका वहाँ पे समाधान होगा, आपके प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व किया जाएगा। इसके अलावा 11 नवंबर 2024 को कहाँ है जिला सैनिक बोर्ड गुरुग्राम, टाइमिंग सेम है 10 A M to 4 P M. उसके बाद 13 नवंबर 2024 जिला सैनिक बोर्ड नोएडा, सेम टाइमिंग है 10 A M to 4 P M. तो ये तीन, अ, जगह हैं, तीन जिला सैनिक बोर्ड जुरिडिक्शन एरिया है, वहां आप इसको, इसको ध्यान से देखेंगे। उसके बाद जो दूसरा अपडेट है वो है MOU between, between Indian air force and Uber. एक एमओयू साइन किया गया है जिससे कि पूर्व सैनिक जो एयर VETERANS हैं उनको फायदा मिलेगा। और ये क्या फायदा मिलेगा, देखिए MOU between air Indian air force and Uber में ये समझौता किया गया है कि जो हमारे किन किन को फायदा मिलेगा सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो air warriors, air force civilians, veterans and their dependents, यानी फैमिली मेंबर्स को ये फायदा मिलेगा। क्या मिलेगा? Personal, personalised profile on Uber app with premium executive cab category. उसके बाद surge price protection during peak hours, zero cancellation fee on Uber rides and other exclusive benefits. तो ये अगर आप ऊबर एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे या ओला, जैसे ओला की तरह ऊबर का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए ये फायदेमंद है। तो ये एमओयू इंडियन एयरफोर्स के साथ साथ इंडियन आर्मी और इंडियन नेवी के साथ भी होना चाहिए ताकि हमारे पूरे पूर्व सैनिक इसका फायदा उठा सकें। तो आप इसमें कहाँ तक सम-, सहमत हैं, आप एक बार कमेंट करके बताएं, लेकिन मेरे हिसाब से पूरे सभी EXERVICEMAN के लिए होना चाहिए। उसके बाद जो तीसरा welfare अपडेट है वो देखें, वो है EPFO तो EPFO की तरफ से अगर आपका पीएफ से रिलेटेड कोई भी इशू है ना, तो उसको आपके ये इसका आपका समाधान आपके जिला में ही होने वाला है। और ये कैंप लग रहा है 28 अक्टूबर 2024। इस वीडियो को आप लोग रिक्वेस्ट है कि शेयर कर दें ताकि हमारे पूर्व सैनिक भाई का, किसी भी हमारे पूर्व सैनिक साहब लोगों का कुछ काम, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसमें welfare अपडेट भी बता रहा हूँ, तो इसीलिए इसको शेयर करने के लिए बोल रहा हूँ ताकि उनका काम पीएफ से रिलेटेड उनको धक्का ना करना पड़े, परेशान ना होना पड़े, उनका काम उनके अपने जिले में ही हो जाएगा। तो ये 28 अक्टूबर 2024 को ही होने वाला है और ये कैंप लग रहा है अंडर निधि आपके निकट 2.0, 28 अक्टूबर 2024। अब ये एरिया पैन इंडिया है लोकेशन। आप EPFO के वेबसाइट पे भी जाएंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर ही <clears throat> लैंडिंग पेज के ऊपर ही आपको ये डिटेल दिखेगा। और ये पैन इंडिया लग रहा है, पूरे पैन इंडिया, हर आपने जिस भी जिला में है आप इसका ये पीडीएफ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। आप अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट भी कीजिएगा, मैं आपको पूरे पीडीएफ आपको भेज भी दूंगा। तो ये आप अपना देख लेंगे। अगर आप कंप्यूटर से देख रहे हैं तो एफ थ्री मार के अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखें तो वहाँ पर आपका पूरा डिटेल आ जाएगा, है ना। तो ये पूरा पैन इंडिया है, आप इसमें देख लीजिएगा। अब हम लोग आते हैं VACANCY में। यहाँ हमारा welfare अपडेट कंप्लीट हो गया, VACANCY में आते हैं। गवर्नमेंट VACANCY से शुरू करेंगे। सबसे पहले national insurance NICL assistant recruitment 2024, इसमें टोटल 500 VACANCY है। एक सर्विसमैन के लिए, जो नॉर्मल EXERVICEMAN है उनके लिए 55 है। इसके अलावा 30 VACANCY रिजर्व है किनके लिए, disabled ex serviceman and dependents of ex serviceman killed in action. तो ये दो कैटेगरी हैं जिनके लिए 30 VACANCY रिजर्व्ड है, disable dependents of serviceman killed in action. तो ये थोड़ा आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कई बार मेरे पास बार बार कमेंट आता है, तो उन्हीं डिपेंडेंट्स के लिए है जो जिनके सर्विसमैन किल्ड इन एक्शन ये हुआ है, तो ये ध्यान रखेंगे। अभी इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए एनी ग्रेजुएट, आपके पास ये DEFENCE ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट के बेस पे भी इसको आप अप्लाई कर पाएंगे। 24 अक्टूबर से ऑनलाइन हो रहा है, स्टार्ट है, और ये 11 नवंबर 2024 लास्ट डेट है। अब इसके एग्जाम का देखें, एग्जाम में फेज़ वन पहले से देखिए ये क्रिस्टल क्लियर है, सब कुछ साफ है, कब एग्जाम होगा इसका, कितने तारीख को होगा। तो ये इसमें इस टाइप के फॉर्म्स को भरने में भी अच्छा लगता है और आपके इसका प्रिपरेशन के लिए भी अच्छा लगता है, ठीक लगता है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब्स का तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके लिए तो ये जॉब बना हुआ है कि आप इसको ज़रूर भरें, इसको, इसके लिए इसको ज़रूर ट्राई करें। 30 नवंबर को फेज़ वन का एग्जाम होगा और फेज़ टू का एग्जाम होगा 28 दिसंबर 2024। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा? All candidates will have to appear for the online preliminary and main examination. Selection process में सबसे पहले प्रीलिम्स होगा, उसके बाद मेन एग्जामिनेशन होगा।
इसमें जो क्वालिफाई करते हैं उनको रीजनल लैंग्वेज टेस्ट यानी आर एल टी में अपियर होना अनिवार्य होगा। तो ये एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, ये मैं EXSERVICEMAN के लिए ही बोल रहा हूँ। ये एप्लीकेशन फ़ी EXSERVICEMAN को लगेगा हंड्रेड रुपीज़। अच्छा, इसका बाकी जो आपका ये एग्जामिनेशन डिटेल्स में आप देख लें, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाएगा, वैसे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा मिल जाएगा। और वैसे आप अगर बैंकिंग का तैयारी कर रहे हैं तो ये आप पूरा आपको सिलेबस पता होगा, बट मैं एक बार रिमाइंड कराना चाहूँगा। इंग्लिश प्रीलिम्स में क्या होगा, इंग्लिश लैंग्वेज, रीजनिंग एबिलिटी और क्वांट के क्वेश्चंस होंगे। क्वेश्चंस आप देख सकते हैं तीस, पैंतीस और पैंतीस होंगे, टोटल हंड्रेड नंबर के क्वेश्चन होंगे, मार्क्स हंड्रेड होंगे, साठ मिनट का ही टाइम मिलेगा। और duration of each test section, ये सेक्शनल सेक्शनल टाइमिंग इसमें है बीस बीस मिनट का रहेगा, तो ये ध्यान रखेंगे। हिंदी अंग्रेजी का दोनों ऑप्शन मिलेगा। अब इसमें आ जाते हैं मेन मेन एग्जामिनेशन इसमें देखिए कितना है। टेस्ट ऑफ रीजनिंग होगा, अंग्रेजी होगा, न्यूमेरिकल होगा, जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर नॉलेज। तो एग्रीगेट 200 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स के होंगे, 120 मिनट दिया जाएगा। तो बैंकिंग का अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है ये जॉब, अच्छा VACANCY मिला है। स्टेट वाइज भरना है, पैन इंडिया इसमें आप किसी भी स्टेट से हैं अपने स्टेट से भरें, जिस स्टेट का आपको लैंग्वेज पता है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उसी स्टेट से आप भरें, इसके लिए आपके अच्छा VACANCY है। अब हम लोग देखते हैं next government vacancy, ITBP SI head constable, constable telecommunication recruitment 2024। ये एप्लीकेशन 15 नवंबर से स्टार्ट होंगे। अभी इसका एक ऑफिशियल ऑफिशियल नोटिफिकेशन डिटेल्ड में नहीं आया है, जस्ट एक नॉलेज में आता है, छोटा सा इंफॉर्मेशन दिया हुआ है इन्होंने, बट बाकी सभी चीज़ें सेम रहेगा। Last date of apply online इसका 14 दिसंबर रहने वाला है। <clears throat> टोटल इसमें VACANCY 526 पोस्ट, EXSERVICEMAN के लिए 10 परसेंट के हिसाब से 53 VACANCY रिजर्व यहाँ पे निकल के आ रहा है। अब इसमें कौन कौन से पोस्ट हैं, sub inspector SI telecommunication 92 vacancy, level nine eleven six का इसमें सैलरी रहेगा। उसके बाद हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन 383 VACANCY रहेंगे, इसमें लेवल फोर का सैलरी रहेगा। उसके बाद कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन 51 VACANCY है, लेवल थ्री का सैलरी है। तो सब इंस्पेक्टर के लिए नाइन VACANCY है EXSERVICEMAN के लिए, हेड कांस्टेबल के लिए 38 और कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन EXSERVICEMAN के लिए फाइव VACANCY रिजर्व है। तो आप ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट है DSC rally the Bihar regimental centre, यहाँ होने वाला है। इसमें सिपाही और जीडी, सिपाही जीडी और क्लर्क के लिए है, जिसमें अधिकतम उम्र सिपाही जीडी के लिए छियालीस साल चाहिए, छियालीस फोर्टी सिक्स ईयर्स, और क्लर्क के लिए चाहिए फोर्टी एट ईयर्स मैक्सिमम है। तो ये 9 नवंबर 2024 को कंडक्ट किया जाएगा। अब इसका रिपोर्टिंग टाइमिंग देख लें, साढ़े चार मॉर्निंग का बात बोल रहा हूँ, four thirty to five thirty hours, ये सुबह का टाइम बोल रहा हूँ।
अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट कुछ गैप पीरियड आपको पता होना चाहिए। अगर आप बिहार रेजिमेंट से हैं तो ये केवल बिहार रेजिमेंट के सैनिकों के लिए ही है ये भर्ती। तो सिपाही जीडी दो साल का गैप होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं उल्लेख रखेंगे, और क्लर्क के लिए मैक्सिमम पाँच साल का गैप पीरियड है। और इसमें बाकी बाकी मैं इसका जो पीडीएफ लिंक है अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा। मैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को हाईलाइट कर रहा हूँ, that's all. District police verification का जरूरी है तो ये आप बनवा के रख रहे हैं। अगर आप इस भर्ती में जाना चाह रहे हैं तो पहले से इसको अप्लाई कर लें online, duly signed by SP. तो ये चीज़ है। तो ये बिहार रेजिमेंट, तो अब बिहार रेजिमेंट का नाम आ गया तो एक चीज़ और है, जो भी हमारे पूर्व सैनिक बिहार रेजिमेंट से रिलेटेड संबंधित हैं या जो पूर्व सैनिक बिहार रेजिमेंट के हैं, तो उनके जो बच्चे हैं टेंथ या ट्वेल्थ पास किए हैं और 90 परसेंट से अगर ऊपर लाए हुए हैं तो बिहार रेजिमेंट में जाके उसका उनका सबमिट कर सकते हैं, उनका रिपोर्ट यानी एनुअल रिपोर्ट जो है उनके सर्टिफिकेट सबमिट कर सकते हैं और उनको पुरस्कृत किया जाएगा बिहार रेजिमेंट के द्वारा। इसको आप बिहार राज्य पूर्व सैनिक संघ के अध्यक्ष को भी आप इनको जमा करा सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट था। अब आते हैं हम डायरेक्ट VACANCY में। यहाँ पे हमारा सरकारी भर्ती खत्म हो गया, अब डायरेक्ट VACANCY में आते हैं। बैंक ऑफ इंडिया झारखंड के लिए Ex Serviceman गनमैन की जरूरत है। इसमें एक सर्विसमैन ही चाहिए। लोकेशन कौन सा है? ये झारखंड के गोइलकेरा, रघुनाथपुर, कलिकापुर, ये तीन लोकेशंस हैं। पेमेंट क्या देखें, पेमेंट क्या दे रहे हैं ये पेमेंट है, ये आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, जो नेट पेमेंट मिलेगा वो रहेगा twenty three thousand four hundred two. आठ दिन छब्बीस घंटे की ड्यूटी रहेगी, क्योंकि ये बैंक में जॉब है तो बैंकिंग, बैंक के वर्किंग आवर्स को आपको पता ही है, तो वर्किंग आवर में रहना है। छुट्टीज भी रहते हैं जो वीकली ऑफ रहता है, इसके अलावा जो बैंकिंग नेशनल हॉलीडेज रहता है उसमें ऑफ रहता है, तो आपका भी ऑफ रहेगा। इंक्वायरी के लिए नंबर दिया हुआ है, इससे बात करके, इनसे बात करके आप ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट VACANCY है फील्ड ऑफिसर का। ये जेसीओ एनसीओ ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें ये भी डायरेक्ट VACANCY में है। और इसमें जो सैनिक चाहिए, जो पूर्व सैनिक चाहिए, वो केवल J&K के होने चाहिए, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशन का डिमांड है कि हम J&K का ही रखेंगे पूर्व सैनिकों को। अब ये कौन से लोकेशन के लिए है? ये मुंबई कल्याण के लिए है। जेसीओ एनसीओ फील्ड ऑफ सुपरवाइजर की जरूरत है। ये अब इनका सैलरी क्या रहेगा? सैलरी मिनिमम थर्टी फाइव थाउजेंड ये रहने वाला है स्टार्टिंग से। ये अब इंटरव्यू पे भी डिपेंड करेगा, बट ये मिनिमम सैलरी ये थर्टी फाइव थाउजेंड ऑफर कर रहे हैं। रहने के लिए फ्री अकोमोडेशन दे रहे हैं, खाना मेस का फैसिलिटी मिलेगा तो वो उसका जिसका पेमेंट लगेगा आपका। क्वालिफिकेशन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं वो हाईलाइट कर दे रहा हूँ। ट्वेल्थ पास होना चाहिए, फिफ्टी ईयर्स मैक्सिमम है।
अंग्रेजी का ज्ञान होना चाहिए, हिंदी और रोमन पढ़ने लिखने आना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज नॉर्मल आपको आना चाहिए। तो ये सब रिक्वायरमेंट है। बाकी आप इनसे बात कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से। ये उनका व्हाट्सएप नंबर है, व्हाट्सएप से आप इनको मैसेज करें और जो भी आपको इंक्वायरी लेना है आप इंक्वायरी कर लें। बाकी आप अपना रिज्यूमे इनको भेज सकते हैं। आप, आपसे अगर चैट हो जाता है इनसे, आप अगर फुलफिल्ड हो जाते हैं तो आप इनको अपना व्हाट्सएप पे रिज्यूमे इनको भेज सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट डायरेक्ट VACANCY है वो आया है Indian air force placement cell की तरफ से, और ये VACANCY केवल एयर VETERANS के लिए है, एयरफोर्स के पूर्व सैनिकों के लिए। ये है मैनेजर ऑपरेशंस का पोस्ट है, और ये कौन सी कंपनी में आया है? ये आया है इंडस्टेक वाल्स एंटरप्राइजेस से। सैलरी इसमें ऑफर हो रहा है सिक्स से एट लाख पर एनुअल, ठीक ठाक सैलरी है। इसमें पांच VACANCY है। लोकेशन कौन कौन से हैं? बैंगलोर, पूना और हैदराबाद, ये तीन लोकेशंस में पांच VACANCY है। लास्ट डेट 29 अक्टूबर 2024। मैक्सिमम एज जो रखेंगे पूर्व सैनिकों को इसमें 50 ईयर्स है। तो ये ठीक ठाक अच्छा लगा मेरे को VACANCY, और इसमें सैलरी भी ये ठीक ऑफर कर रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट VACANCY है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल को आप फॉलो करते रहें, क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट अपडेट वहाँ पे मिलते रहेगा। जॉब से हो, welfare अपडेट से हो, आप पूर्व सैनिक हैं, CAPF हैं या डिपेंडेंट हैं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप चैनल को जरूर फॉलो करना चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।